अच्छी खबर आ गई है जनाब आपको जाती वाली वीडियो भी आपके सामने आ गई है एक घूमती चाय वाली वीडियो होती है एक जाती वाली वीडियो होती है जाती वाली असल में हम ना अपने चैनल को जड़ा थोड़ा डिफरंट रखना चाहते हैं इसको लाइट मूड में करते हैं खुश औखुर्म देखना चाहते हैं कोई जादा सेर्यस बात हो तो को हम थолж हो जाटें आपको पता है या घूसा भी बहुत करता हूं मानी मानी ह्कूमत की ओपर मेरा बड़ा गुसा होता है कई दवर लोग कहते हैं बाबाजी एड़ा गुसा ना करो लेकिन मुस्ली हम चैनल को अपना खुश खुरम बाला रखना जाते हैं ताकि आप आप के अगर थोड़ से टैंस हो भी सही ना तो हमारा प्रोग्राम देखके हमारे टी की ठीक है तो बात खुशकबरी की है बड़ी नवाशिदी की हवाले से एक बात बताता हूँ लेकिन सबसे पहले मैं यह बताऊंगा के सताइस फरवरी है आज और आज कि दिन हमने इंडिया को सबक सिखाया हमारी एर फूर्स ने और इंडिया के दो जहाज मार गिराए जी ह एक पाकिसान में गिरा और एक इंडिया में गिरा और अभी डंदन जिसको हमने गिरिफ्तार किया था याद है ना वो गूंती चायवाला जो कहता है जी पाकिस्तानी चायवड़ी मज़दार है प्रूर्स उनको वापस भी कर दिया था एन्यो यह हमारे लिए अच्छी बात है कि इंडिया ने जो है नो हमें अपना रोब डालने केlarını ये वो केस में कि जराब विए पाकिसान ने कराया है रोब डालने के लिए हमला कर दिया और वो हमला उन्होंने किया था आपको याद है ना वो जहां एक कवा मरा था और चार द्रख तूटे थे और वो भाग गये थे वो बाडर के घुस्ते ही ऐसे भाग गये थे तो फिर पाकिस्तान ने अगले दिन जो हमला किया उनके छेट ठिकानों को रज के तबाह बरबाद करके फोजी ठिकानों को तो वापस आगे तो उनका पीछा करते हुए यह अभी नंदन आया था तो जो ही यह हमारी फिजा में आए तो हमारे इनको जनाब हमने इनको पकल लि लिया और पाकिस्तानी फोज ने फिर इसको अभी नंदन को जिन्दा भी बचा लिया यह भी देखे जिन्दा भी बचा लिया तो यह आज खुशी के दिन है सताइस फर्वरी योग में दिफार कहले या जो भी इसको आप करे एर फोर्स का दिन मना रहे हम तो यह सारी पाकि अच्छा था यह अब करते हैं बात नवाज शरीद के हमाले से थोड़ी सी जिसका आपको इंतजार होता है हमेशा नवाज शरीद के हमाले से खबर से पहले आपको यह बताएं कि लोग मुझे बार बार फून कर रहें कि यार वो शीदा उसको आप डैश्ड है चो कह देते ह शीदा टल्ली कह लें यार टल्ली क्या ही दें कोई पहलें उसको सालिक दुनिया कहती है इमाराभान कहता है मैं अब क्या करूं शीदा टली जिसको मैं च newcomer चेומע़ आपको देंे घड़ी साब आपको यह उसकी बढ़क नहीं आई कोई उसका पेशन गोई नहीं आई, कुछ नहीं आया, तो ये हो क्या गया है, शेख रशीद साब किदर भाग गया है, किदर मुझ छुपा के फिर रहे है, शेख रशीद साब, फपे कुटनी, शीन से मीम निकलेगी, मीम शेशीन निकलेगी, काफ से मीम निकलेगी, किदर है शेख रशीद भईी, शे तो इमरान खान मेरी तो अपनी अवामी पार्टी है मैंने तो हमेशा कहता था कि यह जी पीटी आई वालों से पूछो पीटी आई पीटी आई वाले वैसे इसको ना इम शेख रशीद को वो मैं कहा दू फिकरा इसको अच्छूत समझते है अच्छूत यानि कि मजलस में सतनी होती शेख रशीद की वो कहते है ओ यार बस ये इमरान ने इसको रखा हुआ है रखा हुआ है अच्छा जी ये बाते है अब खुश्खबरी क्या है शेख रशीद किते हैं तू खुश्खबरी क्या है खुश्खबरी ये है कि नवाज शरीफ को मुतबर जरा इसे बता रहूं नवाज शरीफ साब को अपना नया पासपोर्ट मिल चुका है यह यह खुश्टबरी थी जो यह बता रहा थे लो 16 फर्वरी को जी एकस्पायर हो गया तो कम मिलेगा तो क्या होगा तो क्या नहीं होगा तो यह ब्रेकिंग न्यूज है मीडिया के लिए सब के लिए कान नवाज शरीफ साब ने को अपना नया पासपोर्ट जो है वो फ्रेश पासपोर्ट वो रिन्यू होके मिल चुका है और शेख रशीद की जो बढ़के थी कि मैं उनको कुछ नहीं दूँगा वो किदर गया भी शेख रशीद किदर गया यह इसलिए मूँ छुपा के फिर र अर वैसलाम भादाएगा तो मैं तबा कर मैं यह कर दोगा और यह वह यह बोइन्ष रशीद को आद लगा तो यह जना आप मैं यह कर दोंगा करते देना वो दरने के दिनों में दरने के दिनों में तो ये जनाब शेख रशीद साहब इसलिए गायब है अब वो कहरें जी मैं अब कैसे इसका वो बताओं कि जी नवाज शरीफ का तो पासपोर्ट मिल गया है और वजीर दाखला मैं हूँ और मुझे से कोई पूछी नहीं करतें और यार तेरी क्या आइज़त करें आठ आठ जमाते तूभगत के चला गया है आठ वजीर तुम ने भुगते है सबकी सबके जना वो खुशामत करते थे तो मैं वो को यह और लफज कहने लगा था खुशामत करते थे सबकी परवेज मुष्रव को आपने कहा था यह मुसलिम अमा का लीडर है और इम्रान खान को तुम कहते हो का यह पाकिस्तान की आखरी अमीद है ओ भई कभी इस पग में कभी इस पग में वो क्या हो जग खकता ही रहा हूं नचता ही रहा हूं मैं कभी इस पाग में कभी इस पाग में गुंगरू की तरह बज़ता ही रहा हूं मैं ठीक है ना ये गुंगरू है कभी इस पाग में इस पाग में या इस पाग में गुंगरू की तरह ये जनाब लटा करा है गुंगरू की तरह तो ये जनाब आपको बता रहे हैं और दूसर खबरें ये आ रही है कि यूसरोजा गिलानी का जो है वो इस में क्या कहते हैं सेनेट में बहुत अच्छी पूजीशन हो गई है बहुत अच्छी पूजीशन हो गई है और अब ये खबरें जो आ रही है ना कि यूसरोजा गिलानी को अगर अक्सरियत वोड मिलते है न वो जी रहे हैं न वो इस लिए सुन रहे हैं कि वो जो उन्हें एक लोटा बनाया है क्या कहते हैं वजीर खज़ाना ठीक है असद-असद अमर भी उसको वोट नी देगा ये भी मैं आपको आज बता रहूं σथ असद अमर भी حفیظ شیخ کو ووٹ نہیں دے گا کیونکہ حفیظ شیخ کو عصد عمر کو ہٹا کے لگایا گیا تھا یاد ہے نا آپ کو ہاں شیخ رشید اس کو شاید ایک ووٹ دے دے لیکن باقی پی ٹی آئی کے لوگ نہیں دے رہے اور جو پنجاب کے جو سیاست تھی پی ٹی آئی کی نون لیگ کے جو فاروڈ بلاگ بن رہے تھے وہ اپنی موتاب مر گئے ہیں جو ایم پی اے شاید اپنی قیمت لگوانا چاہ رہے تھے ایم پی حضرات کہ جناب ساڑھا وہ موقع لگے ہے تو قیمت لگائیں گے یہاں تو سارے سارے یارہ دے یارہ بلا مقابلہ یہ بھی ویسے یار حد نہیں ہو گئی یہ اسے آپ مکمکہ کہیں گے یا کیا کہیں گے یہ بھی دیکھیں نا گیارہ دے گیارہ بلا مقابلہ پی ٹی آئی کے جو فالتو ممبر تھے نا انہوں نے بھی واپس لے لیے نون لیگ نے بھی واپس لے لیے عام لوگ پتہ کی کہتے ہیں کہتے ہیں مجھا مجھا دیئے پیدا ہونی ہے چلیں یہ ایک حساب سے تو ٹھیک ہے کہ بلا مقابلہ ہو گئے ہیں اور ادھر گولی منڈی اور ہارس ٹیڈنگ نہیں ہوئی گھوڑے آدھر میلانی نہ لگا ہارس ٹیڈنگ جیسے کہتے ہیں تو ادھر وہ سارا کچھ ہو گیا تو یہ جناب آپ کی آج کی ستائیس فروری کی تازہ ویڈیو تھی جو آپ کے سامنے میں نے بریکنگ نیوز بتا دیئے نواز شریف صاحب کو پاسپورٹ مل چکا ہے اور ہونکسی لبوں کے شید رشید کی تھے میں بھی لبنا تازہ ترین خبرہ لے آکے دینا ٹھیک ہے جی امید آپ خیریہ سے ہوں گے چیل اور سبسکرائب کرنے کروانے کا بہت شکریہ شیئر کرنے کا بہت شکریہ تینکیو خدا حافظ بہت شکریہ